Dear students in ASC starter आज हम worksheet नंबर 25 करने जा रहे हैं class 6 की subject मैथमेटिक्स 22 दिसंबर 2020 की। और जैसा कि आप जानते हैं कि director of education GNCT Delhi के द्वारा हमें worksheet प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर आपको अपना नेम और यहाँ पर क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। तो आज की video को फटाफट स्टार्ट कर देते हैं। और स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आज की जो worksheet है उसका टॉपिक है addition of numbers with decimals. मतलब जो नंबर डेसिमल्स में होते हैं उनको आज हम एडिशन करने जा रहे हैं, मतलब उनको प्लस करना सीखेंगे। जैसे कि 3.43 दे रखा है। देखो ये जब पॉइंट के बाद अमाउंट होती है तो इसको कभी भी इकट्ठा मत बोलना, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। कई स्टूडेंट्स 3.43 बोल देते हैं जो कि गलत है, ऐसा नहीं बोलना, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है कि डेसिमल के नीचे डेसिमल आना चाहिए। अगर जैसे ये डिजिट लिखी है डेसिमल के लेफ्ट में और यहाँ पर कोई लिखी है राइट में, तो अगर कोई हमें दूसरी अमाउंट ये दे रखी है, जैसे आप ये देख सकते हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि डेसिमल के नीचे तो डेसिमल आएगा, और अगर इसके लेफ्ट में 4 है, ये वन डिजिट पे है, ये भी वन डिजिट है, तो यहाँ लिखेंगे। ये टेंस नंबर पे तो टेंस वाले पे आएगा, ये 100 है तो 100 पर आएगा। और देखो ये डेसिमल है तो डेसिमल के बाद ये टेंथ कहलाता है तो ये यहाँ लिखेंगे, और ये जो है हंड्रेड्स कहलाता है यहाँ लिखेंगे, ये थाउजेंड्स कहलाता है यहाँ लिखेंगे, इसके बाद जो भी होगा ऐसे लिखेंगे। अगर क्या यहाँ पर कोई स्पेस बच जाता है तो वहाँ जीरो लिख देंगे, फिर ऐड करेंगे। यही आज हम सीखने जा रहे हैं। ये तो थोड़ा सा कंसेप्ट मैंने समझा दिया। अब फटाफट देख लेते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। देखो शबाना है वो goes to the market, Shabana जो है मार्केट में जाती है to purchase two gifts for her friends. अपनी फ्रेंड्स को के लिए वो दो गिफ्ट जो है वो ख़रीदती है, ठीक है। On one gift she got discount of rupees 2.35। देखो पहले गिफ्ट में उसे 2.35 गिफ्ट जो है वो डिस्काउंट मिल गया, और जो दूसरा गिफ्ट था उसमें उसको 3.56 उसको जो है डिस्काउंट मिल गया, ठीक है। अब आपको पता लगाना है कि टोटल को डिस्काउंट कितना मिला। जब टोटल बोला तो आप दोनों को क्या करोगे, ऐड करोगे, ठीक है। आपने लिखा discount on first gift 2.35, discount on second gift 3.56, फिर आपने क्या करा, दोनों को ऐड कर दिया, ठीक है। और ऐड करने के लिए मैंने आपको क्या बताया था, डेसिमल के नीचे डेसिमल होना चाहिए। या थोड़ा सा ऐसे स्लैंट हो गया है, लेकिन इन्होंने ऐड वैसे ही करा है। और मैंने आपको बताया था कि पॉइंट से पहले वाले को वंस कहते हैं, पॉइंट के बाद वाले को टेंस कहते हैं, उससे अगले वाले को हंड्रेड्स कहते हैं। तो वो चीज़ यहाँ पर इन्होंने लिख के समझाई है, ठीक है, कि ऐड कैसे किया जाता है। ये नहीं कि अगर जैसे ये नंबर दे दिया, ठीक है, और ये नंबर दे दिया, तो आप जो है जैसे मर्जी ऐड कर दोगे। आपने ये जो फोर थ्री सिक्स लिखा है, फोर हंड्रेड थर्टी सिक्स ऐसे ही लिख दिया, ठीक है, और यहाँ पॉइंट लगा रहे हो, एक पॉइंट यहाँ एक पॉइंट यहाँ, तो ये गलत माना जाएगा, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं सर अगर एक पॉइंट में है ही नहीं और अगर एक पॉइंट में तो कैसे करेंगे। देखो अगर थ्री फोर है, यहाँ पॉइंट नहीं है, तो यहाँ राइट में हमें पॉइंट लगा के जीरो लगा देना है, ठीक है, क्योंकि ये थर्टी फोर ही माना जाएगा। इस बात का ध्यान रखना, अगर कभी पॉइंट नहीं होता, जैसे कोई भी अमाउंट है कहीं पॉइंट होता तो आपको लास्ट में पॉइंट लगा के जीरो लगा देना है। अगर आप जीरो नहीं भी लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये भी कन्फ्यूज़न दूर हो गई कि ज़रूरी नहीं है ना कि आपको दोनों के दोनों अमाउंट पॉइंट में दी जाए, ऐसे भी तो दे सकता है। तो आपको क्या करना है, थ्री लिखना है, पॉइंट लगा दो, ठीक है, फिर पॉइंट लिख दो यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद जीरो जीरो जीरो, ठीक है, उतनी लिखेंगे जितनी सेकंड क्वेश्चन में होगी, जैसे सेकंड पार्ट में होगी। फोर ये लिखा, ठीक है, ये क्या यहाँ लिखा, ये यहाँ लिखा। अब इस जीरो की ज़रूरत नहीं है, हमें हटा दो इसको, ठीक है, या पहले लगाओ मत, पहले क्वेश्चन लिख लो उसके बाद जीरो लगा दो, ठीक है। देखो एक्स्ट्रा नॉलेज ज़रूरी है, इसलिए मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा समझा दिया। अब ये जो हमने रूल पढ़ा है ना, वही बता रहा है कि तीन स्टेप में करना है आपको। सबसे पहले आपको नंबर लिखना है, ठीक है, one number one under the other, मतलब एक नंबर दूसरे के नीचे लिखना है with decimal point lined up, मतलब डेसिमल पॉइंट को आपको लाइंड अप करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद put in zero so the number have the same length. देखो हमने पहले इसको लाइन अप कर दिया, पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा दिया, है ना। उसके बाद कह रहा है कि जो खाली जगह बचती है वहाँ जीरो लगा दो। जैसे देखो ये दो नंबर है, है ना, तो आपने देखा यहाँ पर दो जीरो लगा दी। इस तरीके से जब जहाँ पर जीरो नहीं होगी ना, या जहाँ पर कोई जगह नहीं होगी, तो वहाँ पर हम अपने आप जीरो लगा देंगे, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद नेक्स्ट है then add using column addition. देखो मैं आपको बता दूं, अगर मैंने ये नंबर लिखा है ना, इसको कॉलम कहा जाता है, ठीक है। ऐसे जो ऐसे स्टैंडिंग जो लाइन है ना, वो कॉलम के रूप में होती है। और अगर मैंने ये नंबर ऐसे लिखा है, कॉमा लगा रखा है, तो ये जो है हॉरिजॉन्टल कहलाती है, ठीक है, रो कहलाती है। क्या कहलाती है? रो कहलाती है। एक बार दोबारा समझ लो, जब हम किसी नंबर को ऐसे फॉर्म में लिखते हैं, ये अलग अलग नंबर है, ये अलग नंबर है, ये अलग नंबर है, ये अलग नंबर है, तो इसको हम जब ऐड कर रहे हैं ना, तो ये कॉलम में है, किसमें है? कॉलम में। और अगर हम नंबर ऐसे लिखते हैं तो ये रो कहलाता है। क्या कहलाता है? रो, ठीक है, समझ में आ गई। अब इसने बोला इसको ऐड करिए, तो ये आपने ऐड तो कर ही लिया होगा, ऐड समझ भी गए होगे आप। अब आपसे बोला गया है कि आपको इन सबको ऐड करके दिखाना है, और आपसे बोला गया है सेकंड क्वेश्चन, नेहा मक्कड़ जो है maths की बुक खरीदने में इतने रुपए खर्च करती हैं और science की बुक में इतने रुपए खर्च करती हैं। तो बताओ कुल उसने कितने पैसे खर्च करे। तो आप चलते हैं क्वेश्चन पर, है ना। मैंने आपके लिए पेजेस पर करे हैं, ठीक है। सबसे पहले आप ये क्वेश्चन अपनी कॉपी पर नोट करेंगे, find the sum of each of the following, ठीक है। और अगर अभी तक आपने ASC starter को लाइक ना किया तो लाइक कर देना, है ना। अब देखो पहला क्वेश्चन आपका ये है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये जो क्वेश्चन मैंने आपको जो करवा रहा हूँ ना, आप पहले खुद करना ट्राई करके video रोक के फिर मैच कर लेना, ठीक है, तभी तो सीखोगे ना। अब कॉपी पेस्ट करा तो फिर फ़ायदा क्या है ना। अब देखिए सेवन और वन कितना होता है, एट, जिन्होंने कर लिया है, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। इस तरीके से ऐड कर देना। देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट डाला है ना, और ये वंस वंस होते हैं, ये, ये टेंथ होते हैं, ये हंड्रेड्स होते हैं, तो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि वंस के नीचे वंस डालना है, ठीक है। ये कौन सी फॉर्म थी, रो में, हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, कॉलम में, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ गया, इस तरीके से आ गया, क्लियर। अब देखो ये रो की फॉर्म में है, हमने इसको पहले कॉलम में बदल लिया, ठीक है, फिर उसके बाद हम इसे सॉल्व कर लेंगे। सिक्स और वन सेवन, टू और वन थ्री, पॉइंट के नीचे पॉइंट, ठीक है। देखो इधर भी पॉइंट है, इधर भी पॉइंट है, इधर भी पॉइंट है, याद रखना पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए। फाइव और थ्री कितने हो गए, एट हो गए, और सिक्स और टू कितने हो गए, एट हो गए, ठीक है। ये वाला क्लियर हो गया सबको, है ना, सबको आता ही था। नेक्स्ट पर आ जाइए। उसके बाद देखिए यहाँ पर पॉइंट का कितने, वन टू थ्री, यहाँ कितने वन टू, तो देखो यहाँ पर हमने जीरो लगा दी, है ना, इस तरीके से। अब इसे जोड़ लीजिए, थ्री, थ्री में जीरो जोड़ोगे थ्री आएगा, क्योंकि किसी में भी जीरो में को किसी के साथ भी जोड़ोगे तो वही सेम आता है। नौ और तीन कितने थे, बारह, ऊपर एक हासिल, है ना, वन कैरी हो गया। नाइन और वन कितना हो गया, टेन, टेन का जीरो, ऊपर वन कैरी हो गया, थ्री और फोर हो गया, फाइव और सिक्स कितना हो गया, इलेवन, ऊपर वन कैरी हो गया, थ्री आ गया, ठीक है। देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा दिया, समझ में आ गई, ठीक है। ये पॉइंट लगा हुआ है, क्लियर बच्चों, यहाँ पॉइंट जीरो लगाना है ना। उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट पे, और नेक्स्ट में आपको दिया गया है one two three point three two one, तो थ्री में वन ऐड करोगे तो फोर हो जाएगा, टू में टू ऐड करोगे तो फोर हो जाएगा, थ्री और वन कितना हो गया, फोर हो गया, है ना। पॉइंट के नीचे पॉइंट, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन। देखो यहाँ पर जो है कोई भी रकम नहीं थी तो हमने तीन जीरो लगा ली, है ना, क्योंकि ये तीन थे, वंस टेंस हंड्रेड्स, तो वंस टेंस हंड्रेड में जीरो लग गई, ठीक है। सबका ठीक होगा ना ये, है ना। Four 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 point three two one, इस तरीके से ये हमारा चारों पार्ट हो गए, ठीक है। अब नेक्स्ट पे बढ़ जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया था कि जो नेहा मक्कड़ है ना, उसने 85.45 maths पर खर्च करे हैं किताब बुक पर, है ना, और 105.99 science की बुक पर स्पेंड करे हैं, खर्च करे हैं। तो आपको पता लगाना था कि नेहा मक्कड़ ने कुल कितने पैसे खर्च करे हैं। तो कॉस्ट ऑफ maths बुक कितनी आ गई, 85.45। कॉस्ट ऑफ science बुक कितनी है, 105.99। ठीक है, आपको मैंने बताया था कि इसको इकट्ठा नहीं बोला तो आप फोर फाइव बोलेंगे। ठीक है, उसके बाद टोटल अमाउंट कितनी हुई, आप दोनों को ऐड कर लो। नाइन और फाइव कितने होते हैं, फोर्टीन होते हैं, ऊपर वन कैरी हो जाएगा, है ना। इस तरीके से नौ और चार कितने होते हैं, थर्टीन होते हैं, वन कैरी हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, वन कैरी फाइव टेन, वन इलेवन, ऊपर वन कैरी हो जाएगा, नाइन आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से उसके बाद आगे कैरी कुछ गया नहीं तो वन का वन आ गया, पॉइंट के नीचे पॉइंट। अगर आपने पॉइंट नहीं लगाया तो आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, पॉइंट लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है, इस तरीके से आपका आंसर आ गया। मैंने आपको पूरी worksheet समझा दी। मुझे पूरी उम्मीद है आपके लिए video काफ़ी वैल्यूएबल रही होगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आपसे फिर मिलेंगे एक नई video के साथ। Thank you for watching and listening carefully. Take care dear students.